नमस्कार दोस्तों, ये agriculture supervisor का जो पेपर हुआ था कृषि पर्यवेक्षक का 2015 में, उसका पार्ट टू है। हम पहले 20 क्वेश्चन जारी कर चुके हैं पार्ट वन में, और दोस्तों ये हमारा पार्ट टू है। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन है इक्कीसवां, टिम्पनेहटिस यानी अफारा एक रोग है, जीवाणुजनित, विषाणुजनित, फफूंदजनित, आहार जनित। क्वेश्चन नंबर बाईस, कुक्कुट फाउल फॉक्स जनित रोग है, फफूंद जनित, विषाणु जनित, जीवाणु जनित, प्रोटोजोआ जनित। तो दोस्तों इस प्रकार के और अधिक वीडियो देखने के लिए आप हमारे all agri exam GK channel को यूट्यूब पर सब्सक्राइब जरूर करें और हमारी वीडियो को शेयर जरूर करें। कौन सी भैंस के सींग छोटे व जलेबी के आकार के मुड़े हुए होते हैं? सूरती, जाफराबादी, मुर्रा, नीली रावी। चौबीस, पशुओं को आंतरिक परजीवी मारने के लिए कृमिनाशक दवा पिलानी चाहिए। वर्ष में एक बार, प्रत्येक माह में, वर्ष में दो बार, दो वर्ष में एक बार। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, दूध दोहने की सर्वोत्तम विधि है? पूर्ण हस्त विधि, अंगूठा विधि, चुटकी विधि, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों कृषि पर्यवेक्षक 2015 के एग्जाम में टोटल 100 क्वेश्चन थे, 60 क्वेश्चन एग्रीकल्चर के थे और 225 क्वेश्चन जीके के थे और 15 क्वेश्चन हिंदी के थे। 60 क्वेश्चनों में 4 नंबर का एक क्वेश्चन था, तो जीके के जो क्वेश्चन थे वो 240 नंबर के थे, हिंदी के जो क्वेश्चन थे वो 60 नंबर के थे 15 क्वेश्चन, और 100 नंबर की जीके थी। क्वेश्चन नंबर 26, सत्याग्रह शब्द का सही संधि विच्छेद है। दोस्तों हिंदी का क्वेश्चन है, सत प्लस आग्रह, सती प्लस आग्रह, सत्य प्लस आग्रह, सत प्लस आग्रह। तो दोस्तों आप इन क्वेश्चनों के आंसर अपने कॉपी पेन लेकर लिख सकते हैं। हम इस अलग कोई वीडियो अलग बनाकर या कमेंट्स बॉक्स में इन क्वेश्चनों के आंसर जरूर आपको देंगे, या फिर आप जो इन क्वेश्चनों के आप पे आंसर आते हो तो आप ही इन क्वेश्चनों के आंसर कमेंट्स बॉक्स में दे सकते हो। संस्कार शब्द में निम्नलिखित में से कौन सा उपसर्ग है? समुपसर्ग, समहलंत उपसर्ग, सनुपसर्ग या सन हलंत उपसर्ग। दोस्तों क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, निम्नलिखित शब्दों में से किस शब्द में द्वंद्व समास का प्रयोग हुआ है? नवयुवक, चंद्रोदय, चतुर्भुज, धनुर्बान। क्वेश्चन नंबर उनतीस भी हिंदी से है। निर्जर निर्झर शब्द युग्म के क्रमशः अर्थ हैं झरना एवं वृद्ध, युवा और देवता, देवता तथा झरना, वृद्ध एवं देवता। क्वेश्चन नंबर तीस, गौरव का विलोम शब्द कौन सा है? लघु, लघिमा, लाघव, लघुत्व। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य चुनिए। वह दंड पाने के योग्य है। उनका बहुत भारी सम्मान हुआ। शत्रु मैदान से दौड़ खड़ा हुआ। कई रेलवे के कर्मचारियों की गिरफ्तारी हुई। बत्तीस, डोमिकल अंग्रेजी शब्द के लिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पारिभाषिक शब्द के रूप में हिंदी में प्रयुक्त होता है? प्रवास, अधिवास, प्रतिवास, प्रयास। खटाई में पड़ना का वाक्य में सार्थक प्रयोग है। बेटी तो ब्याह दी, अब क्या खटाई में पड़कर बैठे रहोगे। उसने घर क्या बसाया, लगता है खटाई में ही पड़ गया। बात तय थी, लेकिन ऐन मौके पर उसके मुकर जाने से सारा काम खटाई में पड़ गया। दोनों में सुलह हो गई, चलो किस्सा खटाई में पड़ गया। दोस्तों, खटाई में पड़ना वाक्य का सार्थक प्रयोग करना है इस प्रश्न में। चौंतीस, नी प्लस ऊन शब्दों का सही संधि रूप है। न्यून, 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 नयन। दोस्तों आप इनको सावधानी से पढ़ लें। देखो इसमें छोटी न्यून है, न्यून है, न्यून छोटा ऊ है, इसमें नयन है, तो इसका सही संधि रूप है क्या है?
पैंतीस, कुरु शब्द में निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यय लगने से कौरव शब्द बनेगा? ए प्रत्यय लगने से बनेगा, अब लगने से बनेगा, आव लगने से बनेगा या रव लगने से बनेगा? पीतांबर सूख रहे थे वाक्य में रेखांकित पद किस समास का उदाहरण है? बहुव्रीहि, तत्पुरुष, द्वंद्व, कर्मधारय। सैंतीस, खेचर शब्द का पर्यायवाची निम्नलिखित में से कौन सा है? नीरज, खग, पावन, मनुष्य। निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध हैं? निकृष्ट, निरामिष, ऐतिहासिक, सामाजिक, उज्ज्वल, गणतंत्र, ऋजु, वाल्मीकि। दोस्तों जब आप एग्जाम पेपर करें तो एक बार इन शब्दों को जैसे मैं आपको बोल के बता रहा हूं इनका सही उच्चारण करें। जो आधा क्वेश्चन है वो तो आपको सही उच्चारण करने से ही समझ में आ जाएगा। तीसरा दे रखा है इसमें से आद, कृत्रिम, कीर्ति, आग्रह, आशीर्वाद, ग्रहाय, संन्यास, ज्येष्ठ। तो इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध हैं। वैसे ये क्वेश्चन हटा दिया गया था, कई क्वेश्चन थे जो 2015 में जो पेपर लिया था, आठ या नौ क्वेश्चन थे जो हटा दिए गए थे, उनमें कुछ गड़बड़ी थी या उनके उत्तर मिसमैच आ रहे थे या सेम उत्तर आ रहे थे, इस कारण से क्वेश्चन हटा दिया गया था। ये क्वेश्चन अड़तीस था जो हटा दिया गया था। उपकार के प्रति किया गया उपकार वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द चुनिए। परोपकार, उपकारोपकार, निराकार, प्रत्युपकार।
निम्नलिखित में से किस वाक्य में मुहावरे का सही प्रयोग हुआ है? तुमने तो कवि की प्रशंसा में नाव बाँध दी। मेरा यहाँ रहना तुम्हें पेट में चूहे कूदना लगता है क्या? मौका चूक जाने पर बेचारा हाथ मलता रह गया। वह आंखें बिछाकर उससे लड़ने गया। निम्नलिखित में से किस वाक्य में मुहावरे का सही प्रयोग हुआ है? तो दोस्तों आप एक इसका अनुमान लगाएं। इसका सही आंसर पर वैसे टिक लगा हुआ है, मौका चूक जाने पर बेचारा हाथ मलता रह गया। चार नंबर इसमें मिल चुके थे। मरुस्थलीय क्षेत्र में विशिष्ट लवण झीलों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? डांड, टॉड, पिलाया, रन। क्वेश्चन नंबर बयालीस, लोक कलाकार लच्छीराम का संबंध है? तुर्रा कलंगी, जयपुरी ख्याल, कुचामनी ख्याल, रम्मत। तैतालीस, राजस्थान के लोगों द्वारा प्रकाशित किया गया पहला पत्र था? राजस्थान समाचार, राजस्थान केसरी, राजस्थान टाइम्स, देश हितैषी। चौवालीस, वह भूमि जिसमें कुओं, नहरों, तालाबों और नदियों आदि साधनों के माध्यम से सिंचाई संभव होती है वह कहलाती है। घरुहाला भूमि, चाही भूमि, कांकड़ भूमि, कनकूत भूमि। पैंतालीस, गणगौर का त्योहार किस माह में मनाया जाता है? चैत्र, बैसाख, कार्तिक, फागुन। छियालीस, खीमेल माता का मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? अलवर, भरतपुर, सिरोही, उदयपुर।
सैतालीस, चारों तरफ बहुत बड़ी खाई से घिरा हुआ दुर्ग कहलाता है। एरन दुर्ग, मारीख दुर्ग, मारिद दुर्ग, धन्व दुर्ग। अड़तालीस, स्त्रियों के हाथ का एक आभूषण विशेष है। फोलरी, बटन, पछेली, तोड़ो। तो दोस्तों, आप इस प्रकार की और अधिक वीडियो देखने के लिए हमारे all agri exam GK channel को यूट्यूब पर सब्सक्राइब जरूर करें। उनचास, जालिम सिंह की हवेली स्थित है। झालरापाटन, जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर। पचास, बीजा और माला नामक उपजातियां किस जनजाति से संबंधित हैं? मीना, भील, सहरिया, सांसी। इक्यावन, भूतानाड़ी राजस्थान के किस जिले में स्थित है? बीकानेर, बाड़मेर, जोधपुर, उदयपुर। बावन, राजस्थान में सुनहरी क्रांति का संबंध है। बागवानी उत्पादन, मसाला उत्पादन, सरसों उत्पादन, मत्स्य उत्पादन। तिरपन, अरावली प्रदेश का विस्तार राजस्थान के किस जिले में नहीं है? सिरोही, उदयपुर, झालावाड़, अजमेर। चौवन, मारवाड़ रा परगना री विगत नामक ग्रंथ के रचनाकार हैं। सूर्यमल मिश्रन, मुहनौत नैनसी, दयाल दास, दुरसा आड़ा।
पचपन। राजस्थान निर्माण की प्रक्रिया में गठित मत्स्य संघ में सम्मिलित था। डूंगरपुर, शाहपुरा, धौलपुर, जैसलमेर। छप्पन। निम्नलिखित में से किस राजस्थानी बोली को ग्रियर्सन ने भीली बोली कहा है? हाड़ौती, ढूंढाड़ी, वागड़ी, मालवी। सत्तावन। सीताबाड़ी का मेला लगता है। अलवर, कोटा, डूंगरपुर, सवाई माधोपुर। राजस्थान के लोक देवता हरबू जी का जन्म हुआ। चित्तौड़गढ़, जोधपुर, जयपुर, नागौर। फाइव नाइन। मोकल जी के मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है। समिद्धेश्वर प्रसाद नगरी, सतवीस देवरी, फतेह प्रकाश महल। साठ। धातु की अर्ध अंडाकार कुंडी को भैंसे की खाल से मढ़कर चमड़े की डोरियों से कसकर लकड़ी के डंडों से बजाया जाने वाला लोकवाद्य कहलाता है। नौबत, अलगोजा, भपंग, मोरचंग। तो दोस्तों, अगले बचे क्वेश्चन हम अगली सीरीज में डालेंगे। इस सीरीज में हमारे इतने ही क्वेश्चन हमने साठ क्वेश्चन डाल दिए हैं, बीस क्वेश्चन पार्ट वन में डाल दिए हैं और चालीस क्वेश्चन पार्ट टू में डाल दिए हैं। बाकी बचे चालीस क्वेश्चन हम पार्ट थर्ड में डालेंगे। तो दोस्तों, इस प्रकार की वीडियो के लिए आप हमारे यूट्यूब पर all agri exam GK channel को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोज को शेयर और लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, अगर हमें अच्छे व्यूअर और अच्छे सब्सक्राइबर मिलते हैं तो हम और बहुत अच्छी वीडियो डालने की कोशिश करेंगे, जिससे आपको अधिक से अधिक नॉलेज और अच्छी सरल भाषा में ज्ञान आपको मिल सके। आप एक तरह से ऑनलाइन कोचिंग मेरे चैनल को बनाने की मैं कोशिश करूंगा ऑनलाइन कोचिंग की तरह। तो दोस्तों, मुझे आपके सब्सक्राइबर और आपके व्यू और आपके शेयर की काफ़ी ज़रूरत है, तो आप मुझे वो दें।